नमस्कार, मैं हूं अविनाश पांडे और आप देख रहे हैं dtvbharat. चुनाव टल गया है। जी हां, चुनाव टल गया है और ये कोरोना के कारण टला है, लेकिन कौन सा चुनाव टला है ये हम आपको बताने जा रहे हैं। दरअसल भारतीय भारत निर्वाचन आयोग ने ये डिसाइड किया है, ये आदेश निर्देश दिया है कि जो उपचुनाव होने वाले थे उसे टाल दिया गया है। बिहार में भी एक सीट पर उपचुनाव होना था, जो तारापुर की सीट थी, जहां से पूर्व शिक्षा मंत्री मेवालाल चौधरी विधायक थे। हालांकि कोरोना संक्रमण के कारण उनका निधन हो गया और अब इस सीट पर चुनाव होने वाला था। उपचुनाव को यहां पर टाल दिया गया है। भारत निर्वाचन आयोग ने अपने प्रेस विज्ञप्ति में यह बात कही है कि इसके साथ साथ जो अन्य देश के जो अन्य कई सीटों पर उपचुनाव होने वाले थे, जहां पर वहां के लिए इसे टाल दिया गया है। इसमें कहा गया है कि कोविड 19 की दूसरी लहर को देखते हुए यह निर्णय लिया जा रहा है। भविष्य में जब भी स्थितियां सामान्य होंगी और उस पर समीक्षा करने के बाद यह फैसला लिया जाएगा कि इस पर चुनाव कब कराया जाए। हालांकि छह महीने का वक्त होता है, छह महीने के अंदर चुनाव कराना जरूरी होता है, लेकिन आयोग का यह मानना है कि जब तक स्थितियां सामान्य नहीं हो जाएंगी और भविष्य में जब तक समीक्षा नहीं कर ली जाएगी तब तक ये चुनाव अभी फिलहाल नहीं कराए जाएंगे। इसे टाल दिया गया है, स्थगित कर दिया गया है। हालांकि इसका असर अब बिहार में पंचायत चुनाव और विधान पार्षद के जो चुनाव होने वाले थे उस पर भी पड़ने जा रहा है। हालांकि ये निर्णय जो है वो बिहार इलेक्शन कमीशन को लेना है, अभी तक इस पर कोई फैसला नहीं आया है। हम ये ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि अब जब भारत निर्वाचन आयोग ने यह बड़ा फैसला ले लिया है तो ये तय मानिए कि बिहार में भी पंचायत चुनाव नहीं होने जा रहा है, क्योंकि यहां भी स्थितियां सामान्य नहीं है और ऐसे में गांव के स्तर पर चुनाव कराना, इतने बड़े स्तर पर चुनाव कराना, इतने बड़े संख्या में पोलिंग बूथ का निर्माण और उस पर सुरक्षा के प्रबंध करा के इतने बड़े संख्या में ईवीएम मंगाकर उस पर चुनाव नहीं कराया जा सकता है। तो फिलहाल ये तय मानिए कि पंचायत चुनाव का टलना भी तय है। हालांकि इसका असर विधान पार्षद की जो 24 सीटें हैं वहां पर भी होने जा रहा है, क्योंकि ये 24 सीटें जिसका जिसके लिए वोटिंग जो होती है वो मुखिया करते हैं, वार्ड पार्षद करते हैं, तो इस पर भी सीधे तौर पर असर पड़ने वाला है। इसका भी चुनाव स्थगित हो सकता है या होगा ही, क्योंकि जब मुखिया रहेंगे नहीं तो वोट कौन करेगा। जिस तरीके से आपको बता दें कि 15 जून को आ, सारे मुखिया, वार्ड पार्षद या वार्ड सदस्य की बात कर ले, सरपंच की बात कर ले, ये इनका कार्यकाल खत्म हो रहा है, तो फिर ये विधान पार्षद के लिए किसी भी तरीके से वोट करने के लिए एलिजिबल नहीं होंगे। तो ये तय मानिए कि ये भी चुनाव टलना निश्चित है। हालांकि जो अंदर खाने की खबर है कि ये जो 24 से 25 सीटें थी, इसमें अधिकतर सीटें बीजेपी के, के खाते में थी, तो बीजेपी को बिहार विधान परिषद में सीटों का नुकसान होने होने जा रहा है, क्योंकि जो कार्यकाल है इन लोगों का यह भी पूरा होने जा रहा है। ऐसे में चुनाव कराना लाजमी था, लेकिन चुनाव अब नहीं हो पाएगा क्योंकि भारत निर्वाचन आयोग ने उपचुनाव जो विधानसभा की कुछ सीटें थी वहां पर कराना निश्चित किया था, उसे टाल दिया गया है। अब ये चुनाव फिलहाल नहीं होगा। समीक्षा की जाएगी और समीक्षा के बाद ही स्थितियां क्लियर होंगी और उसके बाद चुनाव कराए जाएंगे। तो बड़ी खबर हमने आपको बताई। ऐसे ही तमाम बड़ी खबरों से अपडेट रहने के लिए आप dtvbharat को यूट्यूब पर सब्सक्राइब कर सकते हैं, आप हमें फेसबुक पर लाइक कर सकते हैं। इसके अलावा खबरों को अधिक विस्तृत रूप से पढ़ने के लिए आप हमारी वेबसाइट पर जाइए, वहां पर खबरें आपको विस्तृत रूप से मिलेंगी। साथ ही साथ सिटी केबल के चैनल नंबर 230 पर आप dtvbharat को अपने टीवी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। आपका प्यार, समर्थन और सपोर्ट लगातार हमें मिल रहा है, इसे ऐसे आगे ही बनाए रखिए। फिलहाल इतना ही, पर हमारे साथ और देखते रहें dtvbharat. नमस्कार।